जय हिंद। Class 12 के Solution चैप्टर में आज हम ये समझेंगे हिमांक में अवनमन क्या होता है या फिर depression in freezing point क्या होता है। देखिए, इसको समझने से पहले थोड़ा हम ये जान लेते हैं जो हिमांक बिंदु होता है या फिर freezing point जो होता है वह क्या होता है कि जिस ताप पर कोई भी द्रव क्या हो ठोस अवस्था में बदलना शुरू कर दे उसे हम क्या कहते हैं, हिमांक कहते हैं। जैसे हमारा पानी होता है लिक्विड, वह जीरो डिग्री सेल्सियस पे क्या होता है, बर्फ़ बनना शुरू कर देता है, उसे हम क्या कहते हैं, इस जीरो डिग्री सेल्सियस, ये जो टेम्परेचर है जीरो डिग्री सेल्सियस, इसे हम कहते हैं हिमांक। जो पानी है उसका हिमांक कितना है, जीरो डिग्री सेल्सियस। अगर इसको हम केल्विन में लिखा, लिखना चाहें तो हम ये कह सकते हैं कि यह दो सौ तिहत्तर केल्विन है। कितना, दो सौ तिहत्तर केल्विन पर क्या होता है, पानी जमना शुरू कर देता है। तो जिस टेम्परेचर पे कोई भी द्रव जमना शुरू कर दे उसे हम क्या कहते हैं, freezing point कहते हैं या फिर हिमांक बिंदु कहते हैं। देखिए, थोड़ा सा कॉन्सेप्ट वाली बात यह है, इसको भी हम आगे और समझेंगे। हिमांक पॉइंट वाष्पदाब के, वाष्पदाब से रिलेटेड कैसे बताया जाता है इसको हम समझेंगे। फिलहाल अभी यहाँ पे ये समझ लेते हैं कि जो हमारा यहाँ पे क्या है, शुद्ध पानी लिए हैं, क्या है ये, प्योर एच टू ओ है। अगर प्योर एच टू ओ की बात करें तो उसका जो हिमांक पॉइंट होता है जीरो डिग्री सेल्सियस होता है या फिर दो सौ तिहत्तर केल्विन होता है। यानी जो पानी होता है शुद्ध पानी, वह जीरो डिग्री, जीरो डिग्री सेल्सियस पे जमना शुरू कर देता है। एक काम करिए, इस पानी में कोई अवाष्पशील विलेय, ये क्या है, अवाष्पशील, कोई अवाष्पशील विलेय मिलाइए। उसके बाद देखिए अब क्या होगा जानते हैं, ये पानी जीरो डिग्री सेल्सियस पे जमना तो चाहेगा लेकिन नमकवा जो है वो जमने नहीं देगा, कहेगा रुक रुक हम मुँह है, तुम काहे जम रहे हो, तो ये उसको जमने ही नहीं देगा। तो टेम्परेचर कहेगा अच्छा तो जमने नहीं देगा, चल टेम्परेचर क्या करेगा और कम कर लेगा। यानी जो पानी पहले जीरो डिग्री सेल्सियस पे जम रहा था उसी पानी में अगर हम नमक मिला देते हैं तब उसको अगर हम जमाना चाहते हैं तो वह और कम टेम्परेचर मान लेते हैं माइनस पाँच डिग्री सेल्सियस पे क्या करेगा, जमेगा। इसको हम अगर केल्विन में लिखा लिखना चाहें तो हम ये लिख सकते हैं कितना, दो सौ अड़सठ केल्विन पर क्या होगा, ये जमना शुरू करेगा। तो कहीं ना कहीं एक बात हमको समझ में आ रही है क्या, कि अगर किसी शुद्ध विलायक में कोई अवाष्पशील विलेय पदार्थ मिला देते हैं तो उसके तापमान में या उसके टेम्परेचर में कमी आ जाती है, और यही जो कमी होती है इस कमी को हम अवनमन कहते हैं। chemistry की भाषा में, chemistry की भाषा में क्या कहा जाता है, अवनमन कहा जाता है। तो ये समझ में आ गया अवनमन क्या होता है। अब इसको, हाँ, इसका परिभाषा यहाँ पे लिखा गया है। देखिए परिभाषा जो है क्या है, जब किसी विलायक में अवाष्पशील विलेय मिलाया जाता है तो इसके हिमांक में कमी हो जाता है। हिमांक मतलब जो जम रहा था, पहले zero degree, zero, zero degree Celsius पे जम रहा था, लेकिन आज और कम पे, और कम ताप में, यानी तापमान में कमी आ रही है, माइनस पाँच डिग्री सेल्सियस पे जम रहा है।
हिमांक में कमी हो जाती है तो इसे हम हिमांक में अवनमन कहते हैं। हिमांक के अवनमन को हम डेल्टा टी एफ से प्रदर्शित करते हैं, जहां एफ क्या दिखाता है, देखिए एफ जो है नीचे है, ऊपर मत लगा देना, बगल में मत लगाना। जो एफ है वह freezing point को दिखाता है। डेल्टा क्या है, हिमांक में अवनमन। इस पूरे को हम कहते हैं हिमांक में अवनमन, हिमांक में अवनमन। और जो डेल्टा टी एफ होता है कैसे निकाला जाता है, जो टेम्परेचर अधिक होता है माइनस जो टेम्परेचर कम होता है। तो अवनमन कैसे निकालते हैं यार, टी नॉट एफ प्रारंभ में इसका टेम्परेचर अधिक है, माइनस करेंगे टी एफ जब कोई अवाष्पशील मिलाते हैं। तो हम ये कह सकते हैं ये किसका है, प्योर सॉल्वेंट का, प्योर सॉल्वेंट का टेम्परेचर है, यानी हम जिसको बोलते हैं विलायक, शुद्ध विलायक का टेम्परेचर है। और ये जो है कब, जब अवाष्पशील, अवाष्पशील विलेय मिला देते हैं तब जो विलयन बनता है उसका टेम्परेचर है, विलयन का टेम्परेचर। कौन सा टेम्परेचर, टेम्परेचर का मतलब बढ़ा नहीं रहे यहाँ पे, टेम्परेचर का मतलब freezing point है। कौन सा, freezing point. तो ऐसे कह सकते हैं शुद्ध विलायक का freezing point या फ्रीज, फ्रीजिंग टेम्परेचर, और ये क्या है कि जब विलयन बनता है तो उसका जो फ्रीजिंग टेम्परेचर होता है टी एफ, और ये है टी नॉट एफ। यहाँ तक समझ में आ गया। आइए इसका एक तो ग्राफ बनाते हैं और उस ग्राफ की सहायता से हम आपको समझाते हैं। देखिए ये तो समझ में आ गया। अगर हम ग्राफ इसका बनाएं कुछ इस तरीके का, ये सेम टू सेम जैसे हम निकालते हैं क्या, Elevation In Boiling point निकालते हैं, सेम वैसे होगा। हम इधर क्या लेते हैं यार, इधर हम ले लेते हैं क्या, इधर हमारा ये मान लेते हैं नॉर्मल टेम्परेचर है, इधर का हमारा नॉर्मल, नॉर्मल प्रेशर है एक एटीएम, और इधर हम मान लेते हैं Vapour pressure है, इधर हम Vapour pressure को लेते हैं और इधर हम क्या लेते हैं टेम्परेचर को। ये जो होता है इसको हम टेम्परेचर पे ले लेते हैं। देखिए अगर किसी भी द्रव को जमाना होगा तो उसके तापमान, तापमान में बढ़ोतरी करेंगे कि घटोतरी, जाहिर सी बात है तापमान को इन, डिक्रीज किया जाएगा। तो मान लेते हैं जब प्रारंभ में कोई शुद्ध पानी है एच टू ओ है, तो उसका जो ग्राफ बना है वह क्या है, ये है। ये प्रारंभ की कंडीशन मान लेते हैं, ये, ये रहा। हम इसको बोलेंगे ये हमारा क्या है, विलायक है, और ये भी बता दीजिए, शुद्ध विलायक होता है उसका Vapour pressure जब कोई अवाष्पशील विलेय मिला देते हैं तो उससे ज़्यादा होता है। तो शुद्ध विलायक का अभी जो Vapour pressure है मान लेते हैं इतना है, ये ये दिखा रहा है कि इस टेम्परेचर पे, इस टेम्परेचर पे इसका Vapour pressure और इस टेम्परेचर पे इसका Vapour pressure. अगर इसमें हम कोई अवाष्पशील विलेय मिलाएंगे उसके बाद जो विलयन बनेगा तो उसी टेम्परेचर पे इसका जो वो होगा Vapour pressure वो डिक्रीज कर जाएगा और कम हो जाएगा। तो इसको हम ऐसे दिखा देते हैं, ये हमारा क्या है, विलेय, यानी ये हमारा विलयन बना है। फिर से बोल दे रहे हैं ये जो विलयन है कैसा है, इसमें कोई अवाष्पशील यानी इसमें जैसे नमक और एच टू ओ और ये आपका दिखा रहा है केवल एच टू ओ को। अब समझ पा रहे हैं अवाष्पशील मिलाया गया है उस शुद्ध विलायक में, तो जाहिर सी बात है इसका Vapour pressure कम होगा, इसके कारण पी नाट निकलता है, इसके कारण पी ए निकलता है। अब क्या होगा यार, देखिए हमें क्या करना है, इसको जमाना है। अगर जब इसको जमाना चाहें तो इसके टेम्परेचर में हम क्या करेंगे, और कम आएगा कम आएगा, उसके बाद क्या होगा, इसका Vapour pressure अचानक कम हो जाएगा, अचानक सा Vapour pressure कम हो जाएगा। और ये जो पॉइंट होती है यही पॉइंट कहलाता है freezing point. यानी इसकी परिभाषा हम ऐसे भी बोल सकते हैं कि वह ताप जिस पर किसी द्रव का, देखिए इधर द्रव अवस्था है इधर ठोस अवस्था, तापमान में कमी करेंगे तो ये क्या होगा, ठोस बन जाएगा। तो ठोस का Vapour pressure या तो नहीं होता है या तो बहुत ही कम होता है। तो ये सब किसको दिखा रहा है, सॉलिड को। ये है सॉलिड और ये क्या है, लिक्विड को दिखा रहा है। तापमान में कमी करेंगे तो एक पॉइंट पे क्या होगा, वो सॉलिड बन जाएगा। तो सॉलिड का Vapour pressure कम ही होता है जबकि लिक्विड का Vapour pressure ज़्यादा होता है। तो ये जो पॉइंट मिलता है इसको कहते हैं freezing point. Freezing point क्या होता है यार, कि ऐसा ताप जिस पर द्रव और उसी द्रव के सॉलिड का Vapour pressure बराबर हो। देखिए ये द्रव है, ये द्रव है, द्रव का ये टेम्परेचर और ये सॉलिड है उसका ये टेम्परेचर, दोनों का Vapour pressure क्या है इस पे बराबर है, तो इसको कहा जाता है वाष्पदाब कहा जाता है, सॉरी इसको हम freezing point कहते हैं। अगर इस विलयन का देखें freezing point, तो इसको हम बढ़ाएंगे ले आएंगे इधर, तो इसका freezing point मिलेगा यहाँ पे। यानी जब विलयन है, विलयन में कोई अवाष्पशील मिला देते हैं तो उसका freezing point और कम हो जाता है। ध्यान से देखिए, ये शुद्ध विलायक का था, इतना टेम्परेचर किसका है, ये शुद्ध विलायक का है टी नॉट एफ। अगर जब इसमें अवाष्पशील विलेय मिला देते हैं तो टेम्परेचर और कम होता है, तो उसका जो freezing point होता है यहाँ मिलता है, ये है टी एफ। तो देख रहे हैं शुद्ध का टेम्परेचर कुछ ज़्यादा होता है, शुद्ध का जो freezing point होता है ज़्यादा होता है और जो विलयन बनता है उसका कम होता है। तो हम एक परिभाषा और लिख सकते हैं हिमांक का। हिमांक परिभाषा क्या लिख सकते हैं यार, वह ताप, वह ताप जिस पर द्रव का वाष्प दाब, द्रव का वाष्प दाब उसी द्रव के, उसी द्रव के ठोस के वाष्प दाब के बराबर हो जाए, उसे हम क्या कहते हैं, हिमांक पॉइंट कहते हैं। तो ये था हमारा क्या, हिमांक पॉइंट, समझ में आ गया। अब यहाँ से अगर कमी निकालें तो कितना कम हुआ है यार, जो ज़्यादा है उसमें से जो कम है उसको घटा देंगे। अब ये तो ग्राफ था, ये क्या है, नॉन वोलेटाइल, जब अशुद्ध आ, कोई अवाष्पशील मिलाते हैं, और ये क्या है, प्योर विलायक है, शुद्ध विलायक है। अब देखिए जब एक्सपेरिमेंट किया गया, एक्सपेरिमेंट से पता चला क्या कि ये जो डेल्टा टी नॉट एफ है, एक्सपेरिमेंट से पता चला कि जो डेल्टा सॉरी जो डेल्टा टी एफ है यानी freezing point है, हिमांक में अवनमन है, यह सीधे समानुपाती होता है विलयन की मोललता पर। किस पे, मोललता पर, मोलरता नहीं मोललता पर। इसको हटाएं तो टी एफ बराबर हम के एफ कर सकते हैं इंटू इंटू एम कर सकते हैं, जहां के एफ क्या है यार, ये अवनमन, हिमांक में अवनमन स्थिरांक है, और यह मतलब हमेशा दिया रहता है, के एफ का मान दिया रहता है। अगर हम ये कहना चाहें टी एफ बराबर जो होता है वह के एफ इंटू मोललता कैसे निकालते हैं यार, विलेय का मोल, विलेय का मोल बटे विलायक का भार, विलायक का भार किसमें होना चाहिए, केजी में। विलेय का मोल कैसे निकालते हैं, टी एफ। अब देखिए जो मोल निकलता है, मोल मोल बराबर होता है दिया भार बटे अणुभार। अगर हम यहाँ पे मान लें जो हमारा शुद्ध विलायक है, इसका जो शुद्ध विलायक है इसको हम ए से प्रेजेंट कर रहे हैं, ए से दिखा रहे हैं, और जो अवाष्पशील विलेय है इसको हम बी से दिखा रहे हैं, तो यहाँ पे जो विलेय होगा उसको हम बी से रिप्रेजेंट करेंगे। तो यहाँ पे हम निकालेंगे मोल किसका, बी का, यानी अवाष्पशील विलेय का। तो क्या कहेंगे यार, दिया भार को डब्लू से यानी डब्लू बी बटे अणुभार एम बी, ये हमारा मोल निकलेगा। और क्या कर सकते हैं, अब ये मोल को यहाँ पे रख देंगे, टी एफ बराबर के एफ बराबर सॉरी इंटू मोल की जगह के जगह पे डब्लू बी बटे एम बी गुणे, अब विलायक का भार, विलायक विलायक का जो भार होता है उसको डब्लू से, और जो विलायक है, विलायक यहाँ पे क्या है यार, एच टू ओ है, तो इसको ए से, तो यहाँ पे क्या कर देंगे ए, तो यहाँ पे रख देंगे हम क्या ए।
ये हमारा सूत्र बन गया डब्ल्यू ए। इससे क्या कर सकते हैं, इससे हम जिसका जो चीज़ पूछेगा, जैसे विलेय का मॉलिक्यूलर वेट पूछेगा तो वो निकाल सकते हैं, दिया भार पूछेगा तो वो निकाल सकते हैं, अगर विलायक का पूछ रहा है तो वो निकाल सकते हैं, या फिर अवनमन freezing point अगर पूछ रहा है, depresion in freezing point पूछ रहा है तो ये कर सकते हैं। ये हमारा क्या है, हिमांक में अवनमन। तो ये समझ में आया होगा। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत।